का टा यह पार मूहें है दो्क्टर बाबा साहिएब अमबीडकर उपन युनिवर्सिटि नमस्कार पी एककट्र बाबा सहではब आमबीडकर ओपन युनिवर्सिटी गुजराती विभाग ना उपक्रमें प्रोफेसर योगेंदर पारेक आप सवनों हार्दीक अभिवादेन करूँ जो आजे आपने साहीतियोंने समुह माध्यमों विशेपर वाद करीशो एमेमा अनुसनातक कक्षाई निबंदना पीपर मा आ निबंद पन अभियास्करम माँचे वर्षोती ग्रविद युनिवर्सेटियों मा साहीतियक निबंदो तरीके ची नुहंतपात्र निबंदो पसंद धाई चे तेमा आ निबंद धनिवारियों पने होई चे अपने आ निबंदनो अभियास्करम मा समाविश करेव चा एक्विश्मी सदी ना बीजादायका नी समाप्ति ना 244 रेयासी त्यारे हूं आपनी साथे वात करीवाजुँआ 2020 अने डिसेंबर मैनो आजे विश्व अपना जानीता सरचक निबंदकार गुणवन शाहनी बाशामा कहुत्तो पुरुथ्वी चनी बोर जिवडी थे गई चा गुणवन भैये मेक निबंदमा लख्युँचा तो आजना समय मां समुमाध्यमों अंगे नो विचार जरा जुदी रिदे करवो पड़े इवा अत्यंत आधुनिक विश्वमां आपने सव प्रवेशी चुके आची है अल्बद मात्र पत्रकारत्वनी वात आपने नसी करवी साहित्याने समुमाध्यमों वच्चेन अनुमंद एने आपने तपासवानों जो अपना अभियास्क्रम मा विस्त्रूत रिते रिगतो साथे आको निबन मलशे परन्तो आ व्याक्याननों उद्देश अविशे प्रत्ती अभिमुक्त थवानों जे आपनी आ सहियारी समझननी यात्राचे समझननी सहियारी यात्राचे मित्रों सहित्य अटले शूं आपने समझिये चिये समहमाध्यमों एटले शूं आपने जानिये चिया सहित्यना विद्यार्थी तरीके भाषा जेनु उपादान छे एवी एक ललित कला तरीके सहित्य इनना विवित स्वरूपो प्रकारों एनी जानकारी केलवाया पछी आपने आज ये विचार करिये समुमाध्यमों साथेना सहित्यना अनुबंधनों आविचार करवानों रहे एनी एक सैक्षणिक अनिवारियतानी साथे आपना चिंतनशिल मानस ने घणी बदी दिशामा घणी सुक्षमता थी विचारवाने माटे प्रेरे एवो आमामलों जे प्रुत्वी ज्यारे चाणी बोर जेवडी थेगे होई एम कई शेक्ये इटलू एनस्वरूप ये अर्थ मां ग्लोबल विलेज मां कन्वर्ट थेगे विश्वग्राम इवा समयमा अनेम थवा पाचलनों मुख्य भूमी का टेक्नोलोजी नीच है प्रत्यायन इटले के कम्मुनिकेशन ना साधनों तेज गती आगल वधी रहा होई मनुष्यनी पासे 24 कलाग चा एक दीवस्ना ए 24 कलाग मां एना चीत पर जुदी जुदी भूमी का आए किटली वस्तू अठलवाई जै साहित्या छपाएलू साहित्या छपाएलो शब्द साहित्या कला तरीके आपनी पासे आवेश है अपने माची है हाड कोपी बुक फोर्म चोपणी स्वरूपे आपनी पासे रहेली कविता नवलकथा नवलिका नाट के कांकी सोनेट के एक नानकलू हैकू अपना चीत्त माँ जग्या रोके छे आपना समेधन तंत्र ने असर करे छे यह आपने आनंद आपे छे क्यारेक बोध आपे छे आसाहित्या रसानू भव छे एम केवाई उची भुविकाय के वह तो तो 24 लाग मनुश्य पासे होई तो ए मनोरंजन अर्थे कहो बोध माटे कहो आनंद प्राप्ति माटे कहो अभ्यास माटे कहो जए आपनी पासे चौपडी स्वरूपे उपलुप्ध छे ते साहित्या प्रस्तुतिनी अन्यकलाओ द्वारा इन्रुत्य संगेत नाटक जिवा माध्यम थी आपड़ी पासे पीरसायु शाहित्यमा जगत आखाना अनुभवँ छे औने कोई एक मनुष्यनु पन अंतर जगत छे आखू सुक्ष्मत आथी लईने विशाळता सुथी एनोचे व्याप छे विशैवस्तुनी दुरुष्टिये रचना रितिनी दुरुष्टिये बाशानी अनन्त लिलाओनी दुरुष्टिये दरेक बाशा पासे पोतानु आगवुं साहित्या जाू इतियास पन साहित्या स्वरुपों मले अन साहित्या पोतानु पन इतियास हो आए आम साहित्या केटली बदी विद्ध्या शाखाओ साथे जुडाएलू जाया ये मनुवी जिन्यान साथे के फिल्सुपिस साथे पन इतियास साथे भुगोल साथे औनी वारी अपने अनुबंद धरावे चे मानव विद्या हो थी साहित्याने छूटू पाड़ी शकातुन थी आपने नवलकथा वांचता हो ये के वारता वांचता हो ये तो नवलकथा के वारता इटले के कथा साहित्याना पात्रों येना वर्तन्य अनुब अभ्यास करिये येना वर्तन्य अनुभविये त्यारे आपने सहज पने मनुवी ज्ञाननी विद्याशाखामा सरकिजीगे जिया कोई पात्र नी एक तात्मिक भुमी का होई मुख्य पात्र ने के गौण पात्र नी जीवान प्रतियनों अभीगम होई कोई वार्ता के नवल कथानु पात्र मोख्षने अर्थे जजुम्तु होई इन्ही एक अध्याद्मिक भुमिका होई कोई अंडर वर्ड कहिए एकले के अंधरी आलमनु कोई पात्र होई मारे के वुए छे के मनुष्य तरीके नी अनिक विद शक्यताओ सहित यमाँ विस्तरती जाए अभिव्यक्ते थती जाए वाचक नी रुची ने संतोशे रुची नुकरतर करे रुची ने केलवे वाचक रुची ने केलवाएली रुची ने आनंद आपे वाचक नी कसोटी माथी पास थाए आवी अनिक विद भुमिक आए साहितिय ने भावक ने परस्पर मुकाबलो थाए मिलन थाए नातो बंदाए आए आ शाहितिय न vet वंश्य साथेनो नातो जे वावक साथेनो नातो जे शर्चेक फोते मनुष्य के एक उमधा मनुष्य तरीके पूतानी जीवन चेतनानों मुल्यवान सरवालों ये साहित्य क्रूती नी रचना वक्ते अरपन करें चें साहित्य क्रूती मा तेना सर्जक नी जिवाई गए गश्णोंनों सवती उत्तम समय जेचे एशय माचे सर्जन पाचल गए हो चें ये सर्जन येना भावक पासे पहुचे जे ले भावक ने इना सर्जक नी वाचक ने तेना लेखक नी वाचक ने तेना सर्जक नी मुल्यवान क्षणोंनों सरवालों कडा सो रूपे मड़ाई चें साहीत ये कळामा तेम अन्यकळामा पन बाकी बदी बाबत मां दरीक मानस सरखाँ जोचे अनि ये सामाझ ये मारश करता सर्जक जुदो जो सर्जक कें के वाई जा तो आ साहित्य लिपी बद्ध थवानु शरू थे उत्यार थी अन्य ये पहला लिपी बद्ध नौतु थे उत्यारे कंठोप कंठ सच्वातू ये लोक साहित्य मानवृदयीनी उरमी ओ कानके कंठस्त साहित्य स्मृतु माँ सच्वायू हॉए स्मृति माँ आकि स्रस्वती चंद्र नवल कथा न सच्वाय। स्पृति मा सच्वा ये लोग गित होई येना सर्जक कोण तेनी खबर ना होई ये आँठ दस पंदर कड़ीनू होई के 40-50 कड़ीनू होई पन ये याद रहे जाए याद राखू अगरू न पड़े पेठी दर पेठी पेठी यो जेम जेम जाए तेम ये सच्वा तू सच्व पातो मनुष्य उर्मा बीजी स्वरूपे पड़ू होई येनी चेतनामा व्रुक स्वरूपे विक्से येनी वाणी मा अभिव्यक्त थाए कोई जवर्चन मेगानी जेवो लोग साहित्यना दोल दोयानू काम करतो मानस बेसीने कोई डेली बाई पासे जाए ने नेशडामा बेसन गीतो सामबले ने नोदे टपकावे पाचि मुद्रित स्वरूपे आवे आ साहित्या युगो नी मनुष्य जाती नी गाथानू साहित्या इना सपनानू साहित्या इनी पीडानू साहित्या विच्छेदनू साहित्या मिलननू साहित्या तत्वग्णनू पन साहित्या मनो भूमीने आकार अब्तू सहित्या वारतामा होई ये कवितामा होई पवुरानीक सहित्या पुराण लुण आधारे रखाएलू सहित्या पन होई ये बदू जुदा स्वरूपे दरेक काल नो सर्चक पोतानी भूमी काई मुकिए आपय और मनुष्य जाती पासे शब्दनो सहीत्य नो एक वार्सो जें मुद्रित स्वरूपे आउतो गयो एम सच्वातो गयो द्वनी मुद्रन पन थतो गयो द्रश्य श्राविय माध्यम मापण आपनी समक सहीत्य पेर सातो गयो सहीत्य टकी रह्यो नुश्वरूपांतर थतो गयो इनी प्रस्तुती जुदी रिते थवा लगी एम मनोरंजनना साधोनों वद्वाला गया आनंदप्राप्तिना साधोनों वद्वाला गया एम सहीत्य ने अनेक वीद भुमी काये रजुथवानी तक मले जे याद राकिया आपने के पहला मात्र कंठोब कंठ सचवायलू हतु ते अस्तप्रत पर मलियू यह अस्तप्रत नुश्योधन थयू शन्शोधन थयू संपाधन थयू वड़ी पुस्तक स्वरूपे मलियू मुद्रन यंत्रों विक्षया एम आपने पुस्तकोनी दुनिय आमा प्रवेश्या आपनी पासे छपायलू साहित याववा लग्यू पुस्तकालायोनू निर्मान थयू एमा बदु आपने साचवता था या जेम जेम समय पसार थाएचे एमें प्रस्तुति माटेनी कलाओ एना स्वरूपोन अन्यमाध्यमों विकस्ता जाएचे मनुष्ये जेम साहित्यना मामलामा शोधन शंशोधन करीने मुद्रित स्वरूपे जे विराड वस्तु आपनी पास सामय पाथरे दिदी वैबवन वार्सो आपनना आपयो तेम ए साहित्यना रजुवात माटेना ए साहित्यनी प्रस्तुति माटेना पुस्तक सीवाईना अध्यमों पन बदलाता गया। साहित्याने समु माध्यमों मा आनुबंद समझवाजे वोचे। विग्णाने हरण फाल बरी अने प्रस्तुतीना अन्य संसाधनों अने स्वरुपों विकसता गया। नर्सी मेता अकिल ब्रह्माण्ड मा एक तुँँ श्रीहरीयम लखे कि वैश्नव जन लखे। इस्तप्रत्मा सच्वायलू उपडि होई इनी शंशोधित अवरुती आपने पासे अत्यारे अध्यतन जे स्वरुपे आपने आ कावियो उपलब दचे नर्सीना इस्वरुपे मले अने आपने पासे इरिते नर्सी मेतानी काविय कृतियों साहीत्य सरूपे मले परन्तु ये संगीत लाइबद रिते इन्हों स्वरांकन थाय ने आपनी पास से गायक कलाकार जारे प्रस्तुत करे त्यारे इन्हों माध्यम बजलाई जाये हस्त प्रत्माथी चौपडी माँ आवेलू अपना करण पठल पर कुषल गायक संगीत ना माध्यम ती कुषल गायक द्वरा अपना काने पोँच इत्यारे अपना आनंद लोक विस्तरे अपने कल्पना करिये कि नरसी मेता सदेहे आ प्रुथ्वी पर पाचा फरे अने एमनी पासे एंड्रोइड मोबाईल उपलब्द था है अनी योट्यूब पर तेवो वैश्णव जन सांबले तो तेमने क्यों रोमांच था है तो योट्यूब जेचे ये समुमाध्यमनू अध्यतन स्वरुपच्या मित्रों साहित्य मुद्रित स्वरुपए इटले के पुस्तक स्वरुपए इटले के ग्रंथ स्वरुपए आपनी पासे पहुँचे सचवाई तेनी ग्रंथ सम्रुपदीनों एक आगवोई इतियास छे अपने तनों अभियास करिये वांची आनन्द पामिये त्याज मात्र सहित्यनी भूमी का समाप्त थति न थी एक समय है तो कि सहित्यने प्रस्तुति माटेना साधनों संसाधनों मरिया दित था प्रेमानन जेवो सर्जक दशम्सकंद आधारित आख्यान लखे ये प्रस्तुत करवा माटे मान भट तरीखे आख्यान रजु करे ये रजुआत कलाना उनमेश दाखवे उन्हे प्रजानों मनोर इंजन थाए उन्हें अमधी बोध निश्पन न थाए ये आख्यान प्रस्तुती द्वारा एनी फळ सुरुती पन प्रजासुदी पहुँचाडए अन्य लगबग एक कथाकार्णों होई ये वो रोल के कथाकार्णी होई ये भुमिक आए ये आख्यान रजु करे इमाथी अमना जीवन निर्वाह थाए अन्य लोकों नो समय खुब सारी रिते पसार थाए इन्य मनोर इंजन पन मले, धर्म बोध पन मले, जीवन बोध पन मले मद्यकालना सर्जक पासे जीवननु जे स्वरुपतु अनुभवनु जे विश्व हतु ये अनुभवनु विश्व एमने वार्षामा मलेला पौरानिक साहितिय अने महकावियनु हतु तेने ए सर्जकोए पोता निरिते रुपा अंतरण करिऊ एक कलाकृति मा ये आख्यानमा होई शके जीवदा हुदा पदमा होई शके जेमके विश्वनात जानीनी प्रेम पचीसी चे तेक अनन्य नाट्योर मी गीत माला चे मीरा भईना भजन हो चे नरसी मेता प्रेमानन अख आ दरेक पास है प्रस्तोती माटे शूँ होतु रजू के विरित्थ वह पहुँचाडवू कें प्रेमानन सुधामा चरित्र के कुमरभाईनू मामेरू नी चौपडियो छपावी ने चौपडियो दुकान खोलीनू दा बेटा तेवो लोको सुथी पहुँचाए दा कानके एमना समय मा मुद्रन कला प्रिंचिंग टेक्नोलोजी नो विकास नो तो तोया। नेतर कोदा चेम बनत के आख्यानी रजुवाद पची सुधामा चरित्र नी एक एक नकल बदा खरित्ता हो। यमा के खोटू नती कानके आपनी पास है आजे ए ग्रंथ स्वरूपे बदू तो प्रस्तोदी माठे ना माध्यमों जुना समय माचे हता है कया हता के आपनी पासे जुनी रंग भूमी आपने जेने कहिया ची है और येनी पहला भवाई तो अब भवाई द्वारा पन लोग नाटिय लोको सुधी पहुंत तो आख्यान द्वारा प्रेमानन निकविता लोको सुधी पहुंचती तो अ लोको इटले समूं समूं माध्यम इटले विशार संख्यामा लोको सुधी पहुंचाड नरू माध्यम तो पहला भवाई लोकनाटिय आख्यान कथा कथन प्रेमानन करता पच्चीना समयम आपने जेम आवियेच ये तेम मुद्रन यंत्रों नो विकास थवा थी चौपडी स्वरूपे तो बदू आउतो गयू लोको सुधी पहुंच दू गयू उच्च शिक्षन पन उपलब्दे थवा लागयू पुस्त को छपावा लागया अने शिक्षन संस्थाओना सभाग्रू ओमापन प्रस्तुती नी अनेक विद्य शक्यताओ खुलती गे कडा कृती नी प्रस्तुती नी इसंगीत द्वारा होई डुत्य द्वारा होई कि साहित्य कृति ने कोई जूदी रित्य पन वाचिकम द्वारा पठन द्वारा रजुत्थावा लगयू पठनों जें दल्पत राम राजा महराजाओने तिया जहिने गुजराती भाषाना उतकर्ष माटे के कण्या किलवणी माटे पोतानी होईता ललकारता समू सुधी पहुचता समू सुधी विशार संख्या मां पहुचवाना माध्यमों जे हता ए अगाउना समय मां भवाई स्वरूपे आख्यान जेवा कावियनी प्रस्तुती के धर्म कथानू माध्यमतू अन्ने दर्म कथा कैनार कथाकार पन लोको सुधी पहुचवा माटे सही त्यनी उत्तम रचनाओने पोतानी भूमिका इरजु करतो अन्ने अत्यारेमन करेचे त्यना लोकप्रिय कथाकारो लोकप्रिय निवडेली कवितानी पंक्तियो कवियोना नाम जोग उल्ले करीने कथामा टाकेचे पर मरियादित शंसा धनो हता साहीत याने लोको शुधी पहुच वाना साहीत ये विशार स sympathरिय मा लोको शुधी क्यावे पहुची श्लकेचे ज्यारे समाज शिक्षित होई, शब्दनु ग्णान होई, अर्थाद सम्पूण साक्षर्ता होई, वाचता आवडे एना सूती साहित यह पहुँचे, तो ज्यारे अक्षर ग्णान नोतू, शाक्षर्ता नोती, त्यारे भवाई, के कथा के या अख्यान सामढ़ी ने लोको अख्यान आनन मानता, कथाकारनी प्रस्तोती द्वारा, पुस्त काई वो एटले अक्षर ग्णान अनिवारिय बने, अक्षर ग्णान अनिवारिय बने, एटले केड़ों नी अनिवारिय चा, शिक्षन लेवू पड़े, तालीम लेवी पड़ाए, वाचता शिखवू अक्षर उकेलिए एनेज वात्ता अवडे ची उना केवा, ये जुदो प्रश्न चेपाज, वाचता अवड तु होए, अने समझता ना अवडे जुदी वात ते, एकले एमाती आपनी बावक तरीकेनी अधिक्रुत्ता नी वात आवे, कि वाचक तरीकेनी आपनी सज्जता वडारवा माटे, भाशानू साव साधारन ग्न्यानति सेज उपरना तबक का सुधी सामन्य मानस्पन उपर उठेल होवा जुईया, इस सहज रिते साहित्यनों भावक बनी सके, तो समुव सुधी पहुंचनारा माध्यम तरीखे साहित यने पहला पहुंचवान उवतुने आविरिते पहुंचतु आवा संसाधनों द्वारा अवसाधनों द्वारा नाटक लखायू होए लखायू एनो अर्थे थाई ओके नी प्रत थाई पड़े नाटक नो जो प्रयोगज न थाई इतले कि ये भजवाई नहीं तो एनो अर्थ रहतो न थी भजवाई त्यारेज ये नाटक नू ये नाट्ये निर्माण नू सर्जक नू जे दियेई छे ये साची पुर्थी क्या रे था ये नाटक भजवाई तिया रे हवे आपने जूओ दरेक विद्ध्यार्थिया समझवाजी वुँछे आम आपने जानिये ची है पना प्रकार ना व्याक्यान नो लाग अने उपक्रम उद्देश एछे के जेम जेम सांबढिये एम आपने इम था हाई कि हाँ आउज होए मने तो आ खबर हती ये वस्तु आपड़ी अंदर पड़ेली वस्तु जागरुत थे जाए तो कई रीते जागरुत समझाओ कि लोग नाटिया स्वरूपे मलेली कोई रचना छे ये चोपड़ी स्वरूपे होई तो ये तेना वाचक सुधी पहुच इस सो मार्र ones सुधी पहुचि ये ये कजार नकल थैंटो ये येकजार मुणत सुधी पहुचि ये कजार Patanese के लों पने अब दियेनी शक्यताओ चे पने दरेक शक्यताओ नी पोता नी मरिया दाजे एक अजार नकल दरेक नकलने पाँच वाचक माळे तो पण पांचएजार के बहुबवतों दसजार वाचक सुथी पोंच से समुमात्यम शू काम करे छे विशाल संख्या सुतिविस्तरे छे एटले मिथ्या विमान नाटक दलपत्राम लखे 200 वरस पहला पड़े मिथ्या विमान वांचनारा हजार बेजार पांची जार मढ़े 200 वरस मांके 10 जार मढ़े तमे कोई एक संख्या तमा रटकी जवू पड़े एटली ए संख्या मरिया दीत होवा निए परन्तु ये मिथ्या विमान नाटक भजवा है तो केटला लोको शूधी पहुँचे एट चौपडी एकत समये एक जमान सूधी पहुँचे छे पड़े नवल कथा ए नाटक भजव आए त्यारे सभा गुरुणी अंदर एटले के नाट्य गुरुणी अंदर रहेला दारों के 300 प्रेक्षकों छे तो 300 सूधी एक साथे पहुँचे छे तो ये अर्थमा नाटके समुमाध्यम थे भावनगर नाट्य करमी योवानोचे शक्तिसी परमार जिग्नाबाराणा वगेरे खुब मेनद करीने सरस्वरुंद बनावीने घणा बदा पात्रों एक्टा मंगो अम्रत काकी अन्न लोईनी सगाई वारता भजवी येना घणा शो थया येटले के येना घणा प्रयोगो ठता रहे तो लोईनी सगाई तो खुब जानी ती अने सतत अभ्यास्क्रम मा रहे ली टकेली वारता चेटले घणा लोको इमाची होई पर लोईनी सगाई सर्जायाने लगबग सो वरस्त थशे आठ दाइका जी वो समय था ही गयो पर लोईनी सगाई प्रयोग तकता पर निहालनार लोको निसंख्या वदारे जड़कती विश्तरती जाए वतती जाए तो एक साथे एक क्रुती बजवाई त्यारे किटला लोको सुधी पहुँचे चे एक एवानों मारो आशे चे कोई पड़ कलाकृती वाच्ती वखते एनना एक वाचक सुधीच पहुचे चे पने जेरे प्रस्तूत थाये चे कोई पड़ स्वरूप माँ कोई माध्यम माँ विजा माध्यम माँ अनि ए माध्यम अनेक लोकों ने आवरी ले चे त्यारे ए समुह माध्यम बने जाए मित्रों आपने आव्याख्यान मा समूह माध्यमनु काम अने शरुवातना समयी मा समूह माध्यमों स्वरु पे लोकनाटिय प्रेमानन्दी आख्यान रजु करवानी इस सभा होई तेनी वाद आपड़ करी जुनी रंग भूमी मा प्रस्तुत्तता नाटकनी वाद करी इतले के आपने ए समूह सुधी पहुंचतु व्यापक कितलाई लोकों ने आवरी लेतु माध्यम चे एनो अने साहित्यनो आरितनो अनुबेंद होई चे आपने समूह माध्यमोनी भूमी कामा अवे पचिना व्याख्यान मा जैशु त्यां साहित्य अने बिजा समूह माध्यमोना अनुबंदने तपासिये चीए मलिये चीए बिजा व्याक्यान मा आपे मनों सान्तिती सामिळो इब जल आप सोवनों खुपकु बाबार तन्यवाद